Hello guys, welcome back to my channel Neeru stitching में आपका स्वागत है। गाइस देखिए, आज मैं आपको kurti cutting इतनी आसान तरीके से बताने वाली हूँ। तो गाइस देखिए, इसको मैंने इस तरीके से पहले फोर फोल्ड में कर लिया है, एक साथ ही मैंने इसको फोल्ड कराया है, फ्रंट और बैक दोनों पार्ट एक साथ ही कट। अब मैं इसमें लंबाई का माप लगाऊंगी, ऊपर से टेप रखती हूँ, डेढ़ इंच प्लस करूँगी। अगर तुरपाई होता तो मैं इसमें ढाई इंच प्लस करती, तो मैं इसे मशीन में सिलाई तो डेढ़ इंच मैंने प्लस करके मैंने इसे फोर्टी थ्री पे निशान लगा लिया है। अब मुझे इसका देखिए शोल्डर सात इंच रखना है और सात इंच का एक मैंने नीचे और मार्क लगाया। आर्मोल में इसका छः इंच रखूँगी। अगर चेस्ट ज़्यादा होता है भी तो आप सात इंच का आर्मोल भी रखते हैं। मैंने इसमें नॉर्मल साइज साइज के लिए बनाया तो मैंने छः इंच आर्मोल और साढ़े आठ इंच हमारा यहाँ पे चेस्ट का मार्क, दो इंच मैंने ऊपर प्लस एक्स्ट्रा का मार्जिन लगाया है। अब देखिए चार इंच मुझे नेक की जो लंबाई और चार इंच ही हमें चौड़ाई रखनी है। ये Boat neck तैयार करेंगे हम। अगर आप फैला हुआ और चाहते हैं तो आधा इंच बस बढ़ा सकते हैं, साढ़े चार तक हम कर सकते हैं। ठीक है गाइस, अब हम कमर का माप लगाएंगे। तो कमर का माप हमें लगाना है चौदह, चौदह से पंद्रह इंच हम नॉर्मल लगाते हैं। तो सबसे पहले हम ये अभी फिटिंग वाला नहीं लगा रहे हैं, अभी हम लंबाई से लगा रहे हैं मार्क। ठीक है, सात इंच पे चेस्ट का हुआ, फिर चौदह इंच पे हमने कमर का। अब चौदह इंच के बाद हम नीचे इक्कीस से बाईस लेके उन्नीस, इक्कीस, बाईस, तीन मापों पे हम हिप का मार्क करते हैं। तीन मापों के ऊपर हम नाप लगाते हैं हिप साइज का। हमने साढ़े छः तो हमने कमर चौथा पार्ट लगाया हुआ है और हिप हिप साइज हमारा आ रहा है यहाँ पे साढ़े आठ इंच, साढ़े आठ पे लगाया हमने मार्क। अब ऊपर चेस्ट वाले मार्क से हम नीचे को ये कमर तक की माप लाएंगे। यहाँ पे हल्का सा डेढ़ इंच का गोलाई देंगे चेस्ट के पास और नीचे हिप वाला राउंड कमर वाले जो माप है वो मिला देंगे। तो इस तरीके से हमने फिटिंग वाले माप को गोलाई में देते हुए मिलाना है। ये भी हल्का सा कॉर्नर आ गया है कमर पे, इसे हमें गोलाई में कर देना। अब दो दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए हम नीचे तक की हिप तक की हिप वाला जहाँ पे माप लगा हुआ वहाँ तक हम ये दो दो एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे। उसके बाद हम इसको गोलाई में फिटिंग दे देंगे। तो यहाँ पे हल्का हम चौक से इस तरीके से गोलाई दे देंगे, यहाँ पे भी गोलाई देते हुए, ठीक है। और ये चेस्ट के पास में भी हल्की सी गोलाई, तो इससे क्या होती है फिटिंग बहुत अच्छी आती है। तो अब इन्हीं जो हमने ड्रॉ करा है इन्हीं माप के ऊपर हम कटिंग कर लेंगे। और हम नीचे अब जाते हैं। अगर आपको चाक जो तुरपाई वाली रखनी है तो आप डेढ़ इंच रखेंगे साइड में, हमें तुरपाई नहीं रखना तो हमने बस पौन से या एक इंच हम साइड में छोड़ेंगे एक्स्ट्रा। और यहाँ पे हम आर्मोल की गोलाई देंगे तो आधा इंच हमने जो है अंदर की तरफ फिटिंग दी है, क्योंकि आधा इंच हम अंदर को लेंगे ही, ये हमारा Boat neck है, इससे यहाँ पे फिनिशिंग अच्छी आती है, फिटिंग भी अच्छी, वरना यहाँ पे झोल आता है। तो हमने आधा इंच अंदर लेते हुए उसमें आर्मोल की गोलाई दे दी है। फ्रंट पार्ट हम बाद में इसमें अलग से छांट देंगे आधा इंच। अभी हमारे तीनों माप तैयार हो चुके हैं। अब इन्हीं मापों के ऊपर हम कटिंग करेंगे। अब नीचे की साइड देखिए, ये जो हमारा बॉटम है तो बॉटम हमें साढ़े आठ इंच रखना है। अगर आप ए शेप वगैरह पहनते तो वहाँ पे भी दे सकते हैं, मगर मैं जो साढ़े आठ हमने हिप साइज का लगाया था उसी मार्क से मिलाते हुए ऊपर तक की मैं सीधा लाइन ले लेनी ड्रॉ।
ठीक है तो हमें ये सिलाई मशीन से बनाना तो हमने सिर्फ एक से सवा इंच का यहाँ पे मार्जिन लेते हुए नीचे से और हिप तक की हमने सीधी लाइन ड्रॉ कर ली। अब हम इसी माप पे कटिंग कर लेंगे कुर्ती की।
ये कट करने के बाद।
बाद हम स्लीव्स कटिंग करेंगे। आर्मोल अभी हमने बैक फ्रंट दोनों एक साथ कट कर लेने हैं, फिर फ्रंट का हम बाद में आधा इंच का छटाई ज़रूर करेंगे, उससे फिटिंग अच्छी आती है। तो वो फ्रंट में आर्मोल में गोलाई देना ना भूलें, आधा इंच की जो हम देते हैं। तो देखिए इस तरीके से दोनों पार्ट अलग कर लेने हैं और आधा इंच हमें अंदर की तरफ लेते हुए हम इसमें अब इसको हम बिल्कुल बराबर से रखते हुए कोई भी कोना ऊपर नीचे ना हो। और आर्मोल में हम जो शोल्डर की तरफ जो नीचे गिराते हैं तो आधा आधा इंच इधर भी डाउन कर रहा है हमने। अब यहाँ पे गोलाई भी आधा इंच की दे देंगे। जहाँ जहाँ फिटिंग के मार्क लाए वहाँ पे नॉचेस दे देंगे हम। इससे दोनों पार्ट बैक और फ्रंट मतलब जो भी पार्ट है दोनों तरफ ये निशान हो जाएगा। ठीक है, हम स्लीव्स कटिंग करेंगे तो ये बचा हुआ हमारा कपड़ा जो है तो हम इसमें सत्रह इंच की स्लीव देखिए इसको भी हमने फोर फोल्ड कर लिया है। ये देख लीजिए। अब हम लंबाई का माप लगाते हैं तो सबसे पहले हम नीचे गोलाई कर लेंगे। तो गोलाई हमने यहाँ पे साढ़े पाँच इंच रखनी है हमें, पाँच इंच गोलाई, दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। एक्स्ट्रा मार्जिन में इंची टेप एक इंच पे रखते हुए ऊपर को सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे और ऊपर से तीन इंच पे हम ड्रॉ करते हुए यहाँ पे एक पॉइंट लगा देंगे। यहीं से दो इंच का मार्जिन ले लेंगे। तो ये हमारा जो सत्रह इंच पे हमने ऊपर से तीन इंच डाउन करा वहाँ से हमारा फिटिंग का माप हो जाएगा। ठीक है, अब ये फिटिंग वाला माप हो जाएगा आर्मोल की, जो ऊपर हमने नीचे तीन इंच डाउन किया था, और यहाँ पे से हम तीन इंच डाउन करते हुए नीचे को लाइन ड्रॉ कर देंगे, उसी से मिला देंगे जो आर्मोल वाला फिटिंग है, और यहाँ पे गोलाई दे देंगे। अब हम स्लीव्स का शेप दे देंगे, यहाँ पे गोलाई देते हुए कॉर्नर जो है इनको गोलाई में देते हुए मिला देंगे। ठीक है, तो हमारी स्लीव्स कटिंग हो चुकी है। अभी हम पूरा कट कर लेंगे। तो गाइज़ ये वीडियो अगर हमारा पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइए, और चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.